तो हम चाहते हैं अपने सीट के अंदर दो या दो से ज़्यादा अलग अरिया पे अलग अलग पास पर लगाना तो है मैंने एक 5 लाइं से सीट 6 के ऊपर दो परसन काम करते हैं Mr. A और Mr. B मैं चाहता हूं कि Mr. A Mr. B के डेटा के साथ 6 छार न कर सकें तो कैसे हो गए चीज़े तो इसको करने के लिए हमें क्या करना होगा रिव्यू टैर में अलाओ एड रेंज पर क्लिक करना होगा उसके बाद वन बाइवन जितने भी रेंज है यहां पर नाम दिना चाहते हैं और यहां हम करते हैं अपना एरिया स्लेक्ट उसके बाद हम यहां पर पास्वर्ट डाल दिये दैन ओके पास्वर्ट को कनफॉर्म किया दैन ओके वह आपस न्यू पर जाते हैं और यहां पर बी कर देते हैं और यहां हम मिस्टर बी का एरिया स्लेक्ट करते हैं फिर मैं यहाँ पे Mr. D का पास्वर्ट डाल जते हैं different password, पास्वर्ट को confirm करते हैं Mr. C, D जितने भी यह कर दीजी, apply करके just okay कर दीजी उसके अभी भी type होगा, क्योंकि इतना करनेच नहीं होगा यह चीज एक्टिवेट तब होगी जब आप seat को पास्वर्ट डाले seat के उपर protect seat करके मैंने आपके password डाला, password को confirm किया, then okay अब देगे, मैं इसके अलावा नहीं और काम नहीं कर सकता लेकि जैसे Mr. A के उपर टक्ट करने के लिए जाएंगे, मुझसे password पुछेगा मैं Mr. A का password डाल दिया, तो मैं यहाँ पर काम कर सकता हूँ लेकि जैसे में Mr. B पर जाओंगा, again ask the password, यहाँ तो मैं Mr. B का password चाहिए, न कि Mr. A का तीस तरह से आप A के seat में कई सारे password apply कर सकते हैं, allow as its range की मदद से